अगर आपके भी घर में रोटियां बच गया रही हैं तो घबराने की बात बिल्कुल भी नहीं है। इस रेसिपी को देखने के बाद आप रोज़ ही एक दो रोटी एक्स्ट्रा ज़रूर बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने सुबह बनाई हुई थी रोटी, ये वही रोटी है। तो यहाँ पे मैंने तीन से चार रोटियाँ ले ली हैं और ये ताज़ी रोटी है। अगर आपके घर में शाम की बची हुई रोटी है या फिर सुबह की शाम को बच गई है तो आप उससे भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसे रोटियां जो हैं वो टाइट नहीं होनी चाहिए, इस तरीके से वो लूज़ होनी चाहिए। तो ये देखिए रोटी हमारी एकदम नरम है, तो हमें ऐसी रोटियां चाहिए, ताज़ी रोटी। आप चाहे तो तुरंत बना भी सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे एक प्लेट ले लेंगे, उसके बाद इस तरीके से ग्रेटर ले लेंगे। ग्रेटर जो है वो मोटा वाला होना चाहिए और उस पर रोटी को अच्छे तरीके से फोल्ड करके हमें सभी रोटियों को इस पर अच्छे तरीके से ग्रेट करना है, एकदम बारीक बारीक ग्रेट करना है। अगर थोड़े बहुत छोटे छोटे टुकड़े रह भी जा रहे हैं तभी कोई बात नहीं है, हम इनको इसी तरीके से अच्छे से हाथों को सावधानी से बचाते हुए हमें इसको ग्रेट कर लेना है। तो ये देखिए मैंने सारी रोटियों को अच्छे तरीके से ग्रेट कर लिया है और जो छोटे थोड़े बहुत टुकड़े अगर थोड़े से बड़े रह गए थे तो उनको हमने हाथों से अच्छे से मसल दिया है। गैस पर कढ़ाई रख दिया है गर्म होने के लिए। इसमें हम डालेंगे वन थर्ड कप घी। तो यहाँ पे मैंने desi ghee का इस्तेमाल किया है, आप इसकी जगह पे रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसके बाद जो हमने ये रोटी को ग्रेट किया था उसको हम इसमें डाल देंगे और इसे हमें भुनना है। गैस के फ्लेम को लो टू मीडियम रखना है और इसे हमें एकदम अच्छे तरीके से लगातार चलाते हुए भुनना है ताकि जो रोटी है वो अच्छे तरीके से एकदम सौंधी सौंधी हो जाए। तो आप भी अगर एक बार इस तरीके से रोटी का ये नाश्ता बना लेंगे तो यकीन मानिए आप रोज़ ही एक दो रोटी ज़रूर ही बचा लेंगे। तो ये देखिए रोटी हमारा कितने अच्छे तरीके से भुन गया है, इसका कलर भी चेंज हो गया है। तो यहाँ पे मैंने आधा कप लिया है चीनी, तो ये मैंने साबुत ही चीनी लिया है। साथ में यहाँ पे वन थर्ड कप मैंने दूध लिया है। तो दूध ये नॉर्मल टेम्परेचर वाला है, ना ठंडा ना गर्म। तो इन दोनों चीज़ों को अच्छे तरीके से हम मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे मैंने तीन रोटियों का इस्तेमाल किया हुआ था। तीन रोटी के हिसाब से मैंने यहाँ पे वन थर्ड कप दूध का इस्तेमाल किया है। अगर आपकी रोटी ज़्यादा हो तो आप उसके हिसाब से थोड़ा ज़्यादा भी कर सकते हैं, या फिर अगर आप मीठा थोड़ा कम खाते हैं तो चीनी की मात्रा कम भी कर सकते हैं। इसको हमें लगातार अच्छे तरीके से चलाना है। गैस के फ्लेम को लो टू मीडियम ही रखना है और उसी कप से वापस मैंने यहाँ पे वन थर्ड कप मैंने यहाँ पे पानी का इस्तेमाल किया हुआ है। आप पानी ठंडा चाहे गर्म कोई भी ले सकते हैं। और पानी डालने के बाद इसको हमें अच्छे तरीके से चलाना है ताकि जो रोटियां थोड़ी सी हार्ड हुई हैं वो थोड़ी सॉफ्ट हो जाए। बस हमें इसी इसको इसी तरीके से लगातार चलाते रहना है। तो इस समय मैं आपको याद दिला देती हूँ फ्रेंड्स, अगर आप सबको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अगर आप मेरी वीडियो को फेसबुक से देख रहे हैं तो मेरे पेज को फॉलो कर दीजिएगा और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो ये देखिए इसको हमने लगातार चलाते हुए अच्छे तरीके से भून लिया है।
और ये हमारा rotika halwa अब लगभग बन करके तैयार हो गया है। अक्सर हमारे घर में रोटियां बच जाती हैं तो हम उसको फेंक देते हैं या फिर गाय भैंस को दे देते हैं। तो एक बार आप इस तरीके से रोटी का ये वाला हलवा भी ट्राई करिए, ये बहुत जल्दी बन करके तैयार हो जाता है। ये आटे से तो जल्दी बन करके तैयार हो जाता है और टेस्ट आपको एकदम गेहूं के आटे का जो हलवा बनता है उसी के जैसे इसका टेस्ट आपको लगेगा। तो ये देखिए हमारा हलवा एकदम बन करके तैयार हो गया है और हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। इसको हम प्लेट में अच्छे तरीके से थोड़ा सा फैला ले रहे हैं। आप चाहे तो इसी तरीके से गर्मा गर्म इसको सर्व भी कर सकते हैं। वैसे आमतौर पर हम जब आटे का हलवा बनाते हैं तो उसमें घी बहुत ज़्यादा लगता है, लेकिन जो लोग घी खाना कम पसंद करते हैं उसके लिए ये हलवा बहुत ही बेस्ट रहेगा। ऊपर से थोड़ा सा ड्राई फ्रूट लगा देते हैं, ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो लगाएं, अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो लीजिए हमारा झटपट से बनने वाला हलवा एकदम बन करके रेडी हो गया है। तो I hope friends आप सभी को मेरे हलवे की रेसिपी अच्छी लगी हो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।